Intelligence Test के इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं coding, decoding और Jumbled Spelling को। अब ये क्या चीज़ें हैं, इसके कौन से कंसेप्ट हैं, ये सब आपको बताऊंगा। इससे पहले हमने ब्लड रिलेशन को पढ़ा था, एनालॉजी को पढ़ा था, क्लासिफिकेशन को पढ़ा था, लेटर सीरीज, नंबर सीरीज और इंट्रोडक्शन को पढ़ा था। अगर ये वाले लेक्चर नहीं देखे हैं, डायरेक्ट इसमें आ गए हो, तो पहले वो लेक्चर लाजमी देखो, ये आपको समझ नहीं आएगा, अपना टाइम ज़ाया ना करो। इन तमाम वीडियोस के लिंक्स जो है ना आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर coding decoding होता क्या है, coding decoding में क्या मतलब होता है, इसमें क्या होता है, एक वर्ड को एक कोड दिया जाता है। मिसाल के तौर पर यहाँ पर एक आपको एग्जाम्पल नजर आ रही है कि वो कहता है कि फेस is coded as, ये वाला इसका कोड है 6135, तो बताएं कि A C E is coded as, तो सी जो है ना इसका कोड क्या होगा। तो हमने कुछ लॉजिक्स लगाने होते हैं, कुछ यहाँ पर टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं, तो आप उनका इस्तेमाल करना है तो हम अपना आंसर ढूंढ पाएंगे इसी तरह से। और Jumbled Spelling क्या होता है, Jumbled Spelling कहते हैं किसी स्पेलिंग, किसी भी वर्ड के स्पेलिंग के साथ छेड़खानी कर देना। मतलब क्या है, उसमें कुछ गड़बड़ पैदा कर देना, उसका स्पेलिंग उलट कर देना। अब मेरा नाम जो है उसका स्पेलिंग उलट कर दें, आर पहले आ जाए, ए बाद में आ जाए, तो हमने क्या करना होता है, उनको रीअरेंज करना होता है, उसको दोबारा से तरतीब देनी होती है और एक नंबर, एक जो हमारा वर्ड है उसको असल जो मीनिंगफुल वर्ड होता है उसको बनाना होता है। और उसमें कुछ और अलग-अलग किस्म के भी लॉजिक्स आपको देखने को मिल सकते हैं, जिसमें वो आपको ऊपर कह दे के बताएं, नंबर भी साथ में अपना वर्ड भी बनाए, रीअरेंज भी करें, साथ में ये भी बताएं कि इसमें से कौन सा आपको डिफरेंट नज़र आ रहा है। तो हम ये सब कुछ अपने MCQs में करेंगे। तो 20 MCQs इसके भी आपको मैं प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूँ, और बाकी जो मज़ीद आपने प्रैक्टिस करनी है वो आपको जिस तरह के पहली वीडियो में आपको पता है कि आपको सारे जो है ना MCQs हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगी। तो अपनी 20 MCQs को शुरू करते हैं ताकि टाइम ज़ाया ना हो। आप इन तमाम MCQs को डायरेक्ट इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, वहां से एक्सेस कर सकते हैं, या फिर क्या करना है, अपना मोबाइल जो है ना ओपन कर लेना है, वहां से अपना गूगल क्रोम ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद फिर आपने क्या करना है, वहां पर लिखना है ilmi way dot com और सर्च लगानी। ये मैं क्यों बताता हूँ, मैं हर वीडियो बता रहा हूँ आपको ताकि जो बच्चे नए आ रहे हैं उनको पता चल जाए, जिनको पहले से पता है तो उनको पता है कि यहाँ पर अब यहाँ पर आपको मिल जाएगा मेन्यू का बटन मोबाइल के अंदर, यहाँ वाला ये वाला, ठीक है। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा Intelligence Test, तो यहाँ पर आप डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं, या और भी बहुत तरीके हैं इसको एक्सेस करने के, तो वहाँ से भी आप कर सकते हैं। सिर्फ वेबसाइट आप ओपन कर लें आपने सिर्फ। और यहाँ पर हमने पढ़ लिए थे कौन कौन से ब्लड रिलेशन तक पढ़ लिए थे। आज हमारा रहने वाला है coding decoding, तो मैं इसको क्लिक करूंगा। इस तरह से हमारा coding decoding ओपन हो जाएगा। और ये पहला टेस्ट जो है 20 MCQs पर है, और बाकी जो Quiz हैं आपको मिल जाएंगे जो कि यहाँ पर मौजूद हैं, और ये वक्त के साथ साथ बढ़ते रहेंगे। 12 यहाँ पर है, मतलब 120 हैं, ये 10-10 नंबर के हैं, 10 10 MCQs है, लेकिन पहला जो है 20 का है, ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर है। तो इसको शुरू करते हैं। Coding decoding and jumble spelling का हमारे पास पहला MCQ जो मिलता है वो है if fellow is coded as चार चार छः डबल पाँच तीन एक then L O is coded. अब फेलो का कोड उसने बताया, अब हमने एल ओ का बताना है। इसका तरीका क्या होता है, आपके पास कि आपको जो भी वर्ड दिया जाए उसको आपने अलग अलग स्पेलिंग लिख लेना। जिस तरह कि ये एफ़ है और उसके बाद ई है, फिर एल है, एल है, फिर इस तरह से ओ है और ये डब्ल्यू। इसका स्पेलिंग लिखने के बाद फिर आपने क्या करना है, इसके कोड लिखना है, इसका जो नंबर उसने दिए हुए हैं, क्या नंबर दिए हैं देखें। इसका मतलब क्या है कि एफ़ जो है वो किसके बराबर है, चार के। उसके कहने का मतलब ये है ई का जो कोड है वो क्या है, छः है, और एल का कोड क्या है, पाँच है, और अगले एल का कोड अगला पाँच है, ठीक है। और ओ का कोड क्या है, तीन, और डब्ल्यू कोड क्या है, एक। अब इसका हम अलग अलग यहाँ पर कि एफ का चार है और इसका छः है, इसका पाँच है, इसका भी पाँच है, इसका तीन है और इसका क्या है, एक है। ये उसने एक कोड दिया, इस तरह से उसने यहाँ पर क्या बताया हमें कि जो फेलो है इसको हम इस तरह से कोड दे रहे हैं, ठीक है। देन फिर वो कह रहे बताएं कि इसका क्या मतलब है, ये वाला जो एल आपको नजर देखिए यहाँ पर। अब इसने क्या कहा था यहाँ पर हमें कि जो ई है इसमें जो एल है, अब इसमें पहले पहले क्या आ रहा है, ई आ रहा है, ठीक है। अब ई किसके बराबर है, छः के बराबर है, तो इसका मतलब क्या है, एल ओ में ये हमारे पास क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आ रहा है, आ रहा है double L, double L, L किसके इक्वल है, पाँच के इक्वल है, डबल एल है तो क्या हो जाएगा, दो पाँच हो जाएंगे, ठीक है। इस तरह से आ रहा है ओ, ओ किसके इक्वल है, तीन के, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, यहाँ पर तीन हो जाएगा। इस तरह से हमारे पास डब्ल्यू, डब्ल्यू किसके इक्वल है, एक के, तो हमारे पास आंसर बन गया है। बस यही आंसर था हमारे पास। अब जो आंसर रहने वाला है वो क्या है, पैंसठ, पाँच और थर्टी वन, तो जो कि हमें मिल जाता है ऑप्शन नंबर सी पर। तो ये हमारे पास क्या हुआ answer. Question number two, face is coded as six one three then A C E is coded as. अब ये भी आप खुद कर सकते हैं, इतनी कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। इसमें क्या है कि एफ का जो नंबर है वो क्या है, छः है, और इसी तरह से ए का जो नंबर है वो क्या है, एक है, और सी का नंबर क्या है, तीन है, और ई का नंबर क्या है हमारे पास, पाँच है। तो ये हमारे पास क्या है, नंबर है। अब हमने बताना है ए सी ई का, ए किसका, ए का नंबर क्या है, एक है, और सी का नंबर क्या है, तीन है, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, तीन लिख देंगे, और ई का नंबर क्या है, पाँच, तो हमारे पास वन थर्टी फाइव क्या आ जाएगा आंसर, जो कि हमें दूसरे नंबर पर मिल रहा है। तो ये हमारा क्या हुआ आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री है, if box is to three then boxer is two. अब यहाँ पर थोड़ा सा कोड अलग तरह से दिया गया है, देखते गौर से देखें तो इसने यहाँ पे तीन दिए हैं, लेकिन उसने कहा ये सिर्फ तीन के बराबर है। अब इस तरह से नहीं करना, इसमें कुछ और लॉजिक छुपा होगा। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कुछ और बन रहा है। उसका मतलब बनता है कि ये जो इसने गेम खेली है वो ये वाली है कि इसके तीन स्पेलिंग है हमारे पास, बी, ओ और एक्स कितने बनते हैं, तीन बनते हैं। तो बॉक्सर है, इसमें कितने स्पेलिंग हो जाएंगे, अब इसमें गिनती करते हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो इसमें क्या हो जाएंगे पाँच, और इसका मतलब भी यही था। तो हमारे पास आंसर क्या रहने वाला है, पाँच रहने वाला है। इसने सिर्फ यहाँ पर कोड इस तरह से दिया है कि सिर्फ उसकी गिनती की है, आप उसने वो नहीं बताया कि अलग अलग कोड, ठीक है। तो इस तरह से सवाल भी किसी तरह भी सवाल आ सकता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर चार हमारे पास है, if A is equal to two, B is equal to four, C is equal to six and so on, then what what the following number stand. आठ दस दस बत्तीस का बताना है कि अब ये कुछ अलग तरह से हमारे पास कोड एक और तरह से है।
उसने यहाँ पर हमें नंबर दे दिए, नंबर से कहता है कि वर्ड बना के दो। नीचे ऑप्शन देखें तो हमारे पास वर्ड आ रहे हैं, P double E D double E P, इस तरह से हमारे पास क्या वर्ड आ रहे हैं। अब क्या करना है, हमने यहाँ पर लॉजिक क्या फाइंड करना है ए का। अब यहाँ पे अगर देखें हम, इसने क्या किया है, ए बी और क्या लिख दिया, सी लिख दिया। इस तरह से थोड़ा सा दिमाग इस्तेमाल करना, ये हमने लेटर सीरीज में हम चीज़ें पढ़ चुके हैं। ए बी सी और इसका कोड जो उसने डाला है, ए का डाला उसने दो, बी का डाला चार और सी का क्या डाल दिया छः। आप भी कोडिंग वाले सवाल जब करेंगे तो इस तरह से उसके ऊपर आप नंबर लिख दिया करें ताकि आपको जो है ना सवाल अच्छी तरह से समझ आए, वहाँ पर जवाब उसका अच्छी तरह से आप फाइंड कर सकें। ए बी सी और अब यहाँ पे क्या लॉजिक समझ आ रहा है, वो लॉजिक ये है कि ए बी सी सीधी चलती आ रही है, लेटर सीरीज चल रही है, बट इसके ऊपर इवन नंबर चल रहे हैं दो चार छः आठ दस। अब हम सेम कॉन्सेप्ट लेके आगे चलेंगे। सी के बाद क्या होता है, डी होता है, और डी के बाद क्या होता है, ई। तो ये सीधी ए बी सी जा रही है, हम इसको आगे लेके क्यों जा रहे हैं हमें अब समझ आएगा कि उसने बताया कि अब ये है आठ दस दस और बत्तीस। अब छः के बाद क्या होता है, ये आठ मतलब डी का कोड है और ये दस इसका कोड है, ठीक है, ई का कोड है, और एफ का कोड क्या हो जाएगा बारह। अब देखते हैं ये है हमारे पास आठ, आठ जो है ये वाला हमारे पास क्या है, आठ है। अब आठ किसके इक्वल है, डी के इक्वल है। तो हमारे पास एक नंबर क्या बनेगा, जो कि यहाँ पर लिख देता हूँ, एक नंबर, एक जो हमारे पास वर्ड बनेगा वो क्या बनेगा, डी बनेगा। अब देखते हैं उसने लिखा है दस और फिर दस। अब दस किसके इक्वल है, ई के इक्वल है। तो एक बार उसने दस फिर एक बार दस का क्या मतलब है, एक बार ई फिर एक बार ई, ठीक है। तो ये ये भी अब हमने आखिरी आखिरी क्या करना है, थर्टी टू को फाइंड करना है कि कौन सा लेटर हमारे पास बनता है। अब इसके लिए आपको ए बी सी लिखनी पड़ेगी जब तक आपके पास थर्टी टू नहीं आता। यहाँ पे मैं लिखता हूँ तो एफ के बाद क्या आता है, जी आता है, एच और आई, ये आप लिख लेना, जे के एल एम एन ओ और ये पी और क्यू। यहाँ तक चेक करता हूँ कि मेरे पास थर्टी टू आता है कि नहीं। तो ये हमारे पास हो जाएगा चौदह, ये हो जाएगा सोलह, इवन नंबर चलाने हैं, और आई क्या हो जाएगा हमारे पास अठारह और ये बीस, के हो जाएगा बाईस, एल क्या हो जाएगा चौबीस और एम हो जाएगा छब्बीस, ये अट्ठाईस और ये क्या हो जाएगा थर्टी, और पी हमारे पास क्या हो जाएगा थर्टी टू। इसका मतलब क्या है, थर्टी टू कहाँ पर आ रहा है, पी पर आ रहा है। तो अब जो हमने यहाँ पर नंबर लिखे थे वो क्या थे, डी लिखा था और डबल ई लिखा था, और पी पर क्या आ रहा है, थर्टी टू आ रहा है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पर अगला अगला जो हमारे पास वर्ड हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। तो हमारे पास क्या बनने वाला है, डी हमारे पास असल क्या है, आंसर है, जो कि हमें दूसरे उसमें मिल जाता है। तो ये इजी सवाल था, इसको प्रैक्टिस करेंगे तो हो जाएगा। If S T E P step is coded as thirty one sixty five then pets is coded as. अब इसके लिए भी बिल्कुल सेम कंसेप्ट रहने वाला है, वही वाला है। आप यहाँ पे गौर से देखें तो एस जो है हमारे पास किसके इक्वल है, थ्री के, और टी किसके इक्वल है, वन के है, और ई किसके इक्वल सिक्सटी फाइव के, और पी किसके है, और ये है फाइव के। अब ये देखें वैसे पैट्स जो है ये स्टेप का उलट है, उलट नहीं है बल्कि, हाँ बल्कि उलट ही आ रहा है, ठीक है। तो हम इसके नंबर को उलट डायरेक्ट भी कर सकते हैं, इस तरह से हमारा सवाल भी हल हो जाता है। अगर ऐसे नहीं करना तो फिर हम इसके कोड लिखेंगे, जो कि हमारे पास ये पी है तो पी का कोड हमारे पास क्या है, पाँच है। इसको मैं दोबारा यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आए। जो कि यहाँ पर था स्टेप जो था ना एस टी ई, और इसमें क्या था, पी था। तो एस का हमारे पास वन था, थ्री था, और ये वाला बता रहा हूँ, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पर लिखे हुए हैं। टी हमारे पास क्या है, एक है, और ई हमारे पास क्या है, छः है, और पी हमारे पास क्या है, पाँच है। तो पैट्स में क्या हो जाएगा, अब ये पी का मतलब क्या है, पी का हमारे पास क्या आ रहा है, पाँच आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हो ये हो जाएगा पाँच। इस तरह से ई हमारे पास क्या है, छः, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये हमारे पास छः हो जाएगा। और टी का हमारे पास वन है, और एस का हमारे पास क्या है, थ्री है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, छप्पन तेरह आंसर हो जाएगा, जो कि यहाँ पर आपको मिल रहा है, ये आंसर हो गया। Question number five complete. Medical is to, ये भी बिल्कुल वैसा ही है, इसमें भी कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। मेडिकल इसमें भी क्या है, आपको नंबर दिए गए हैं, अलग अलग कोड दिए गए हैं। ये हम इसका मेडिकल को लिख लेते हैं, एम ई डी, इसके अलग स्पेलिंग लिख लेना है, ई डी सी ए, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एल हो जाएगा, M E D I C A L. इसी तरह से एम का जो हमारे पास अब कोड आने वाला है वो क्या होगा, ये वाला इसके साथ आएगा, तो ये हो जाएगा पाँच, और ई का हो जाएगा एक, डी का हो जाएगा तीन, और ये हो जाएगा दो, और ये सात, छः, और ये इसका क्या हो जाएगा आठ। तो ये सारे इधर से ही हमने लिखे हैं, ऐसी वाली ऐसी कोई बात नहीं, खुद से नहीं लिख रहा मैं। तो अगर हमारे पास जो है वर्ड है वो क्या है, डेसिमल है, इसमें हमारे पास पहले पहले डी है, तो डी हमारे पास यहाँ पर किसके इक्वल है, तीन के इक्वल है, तो ये हो जाएगा तीन। इसी तरह से अगला हमारे पास ई है, तो ई किसके इक्वल है, एक के इक्वल था, तो ये क्या हो जाएगा एक। इसी तरह से सी है हमारे पास, सी हमारे पास किसके है, सात के है, और आई हमारे पास दो के है, एम हमारे पास यहाँ पर पाँच के है, और इसी तरह से आगे है ए, ए हमारे पास छः है, और एल हमारे पास क्या है, आठ। तो हमारे पास जो नंबर आने वाला है वो ये वाला है, ये थर्टी वन सेवेंटी टू, जो आंसर यहाँ पे ढूंढ लेना है thirty one seventy two five six eight, जो कि मेरे ख्याल में ये पहला पहला ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, ये वाला है, ये वाला। तो ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो ये आंसर भी क्या है, बिल्कुल ठीक आपको नज़र आ रहा है। इस तरह से है ट्रैवल इज़ कोडेड एज, इस तरह से इसका अगला कोड है, और लेटर का कोड वो कहते हैं बताएं क्या है आप। ट्रैवल ये सेम कंसेप्ट है, वैसा ही ट्रैवल में क्या हो जाएगा, टी पहले है, आर है, फिर क्या है, ए है, और फिर वी है, फिर ई है, फिर क्या है, एल है। अब टी हमारे पास क्या है, चार है, टी हमारे पास क्या है, चार है, तो यहाँ पर चार और अगला आर है तो यहाँ पर क्या है, पाँच है अगला, और यहाँ पर अगला हमारे पास ए है तो यहाँ पर हमारे पास एक है। ये सारे यहीं से ही लिखे जा रहे हैं। और इस तरह से नौ, फिर तीन और फिर ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये ई के बाद क्या है, एल है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, छः। अब लेटर का बताना है, इसमें पहले पहले क्या है, एल है, तो एल हमने किसके को लिखा है, यहाँ पर तीन के इक्वल लिखा है, सॉरी छः के इक्वल लिखा हुआ है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। इसी तरह से हमारे पास है अगला है ए, ए हमने लिखा हुआ है ए के एक, एक के इक्वल, ठीक है, और टी हमारे पास क्या है, चार के इक्वल है, यहाँ पर आपको सब नज़र आ रहा है। और इसी तरह से ई जो है हमारे पास क्या है, तीन के इक्वल है, और आर हमारे पास क्या है, पाँच के इक्वल है। तो हमारे पास आंसर यही रहेगा छः सौ चौदह और आखिर में क्या है, पैंतीस, यानी कि ये वाला आंसर पहले पहले नंबर पे जो है। क्वेश्चन नंबर एट है S M E R is two three one two four seven और इस तरह से R E M S is two. अब भी बिल्कुल सेम ही है, इसमें भी कोई डिफरेंस नहीं है पिछले सवाल की तरह। इसका मैं एस पहले लिख लेता हूँ और एम भी लिख लेता हूँ, ई भी, ए भी और आर भी। ये पहला जो हमारे पास वर्ड था, तो इस तरह से अब देखते हैं एस का हमारे पास क्या है, तीन है, और एम का हमारे पास क्या है, एक है, और ई का हमारे पास क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, तो ये दो हो गया। इस तरह से इस ए का हमारे पास क्या है, चार है, और इस आर का हमारे पास क्या है, सात है। तो हमने क्या करना है, अब इसको लिखना है। आप यहाँ पर पहले क्या है, आर है, तो आर हमारे पास किसके इक्वल है, आर हमारे पास है सात के इक्वल, ये सात हो गया। इस तरह से ई हमारे पास किसके इक्वल है, दो के इक्वल है, तो ये क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। इसी तरह से हमारे पास है ए, ए हमारे पास चार के इक्वल है, तो ये हमारे पास चार हो गया। और आगे है एम, एम हमारे पास ए के इक्वल है जो कि यहाँ पर हमने लिखा हुआ है, और एस हमारे पास किसके इक्वल है, तीन के। तो हमारे पास आंसर क्या रहने वाला है, ये वाला बहत्तर चार सौ तेरह, तो ये है हमारे पास सी ऑप्शन, ये बहत्तर चार सौ तेरह, ठीक हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास, if in code language A B C means Z Y X, what does D E F mean. अब यहाँ पर क्या है, देखें, सिर्फ आपको लेटर का कोड नंबर नहीं दिया जा सकता, लेटर का कोड लेटर भी दिया जा सकता है। जैसा कि यहाँ पर ए बी सी का कोड उसने क्या बताया है, जेड वाई एक्स बना बताया है। तो इस तरह से लेटर का कोड लेटर भी हो सकता है। इस तरह से नंबर का कोड लेटर तो वैसे होता ही है, आपने पीछे पढ़ा है, पीछे कुछ MCQs आपने पढ़ी है। यहाँ पर अब हमने क्या करना है, यहाँ पर आपने बिल्कुल वही लेटर सीरीज की तरह ए बी सी का इस्तेमाल करना होगा। अब यहाँ पर जो है ये है ए बी सी, अब वो कहता है ए बी सी का कोड क्या है, जी वाई एक्स है। तो अब इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ सर वो क्या कर रहा है कि ए बी सी को आप तरतीब के साथ चला रहा है, लेकिन वो कहता है ए जी के बराबर है, बी किसके बराबर है, वाई वाई के, और सी किसके बराबर है, एक्स के। अब यहाँ पे ये क्या है, यहाँ पर उलट आर्डर्स चल रहे हैं, किसके चल रहे हैं, ए बी सी के, यानी कि जी वाई एक्स उल्टा चलता आ रहा है, ठीक है, और ए बी सी सीधे चलती जा रही है, ठीक है। उधर से एंड से मतलब क्या हो रही है, उल्टी पीछे की तरफ आ रही है और शुरू से क्या कर रही है, बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर है डी ई एफ। अब इसका क्या मतलब है, देखिए सी के बाद क्या आता है, डी आता है ना, ई एफ। अब ये सीधी चलती जा रही है, वहाँ पर क्या उल्टी होगी, तो हम क्या करेंगे, अब जो हमारे पास एक्स से पीछे आता है हम उसको क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पर जी वाई एक्स, एक्स के पीछे पीछे फिर क्या होगा हमारे पास, डब्ल्यू, फिर वी और फिर क्या होगा, यू होगा। तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, ये वाला पहला आंसर हमें मिल जाएगा यहाँ पर। तो ये इस तरह से सीधी तरतीब चल रही है, उधर से क्या चल रही है, उल्टी चल रही है। तो इस तरह के कोड भी आपको नंबर वाले देखने को मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 हमारे पास है, if the word P O N M is written in the code as M N O P, how would you write the word Z Y X W in code. अब इसको देखते हैं, इसका क्या मतलब बनता है। इसका मतलब ये है कि देखें, इसके लिए भी मैंने बताया कि लेटर का कोड लेटर है, यहाँ पर भी लेटर क्या कोड क्या देगा, लेटर देगा, नंबर नहीं दिया गया। इसके लिए भी हमें ए बी सी जरूरत पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर गौर से देखें तो यहाँ पर ये जो एम एन ओ पी है ये वाला, अगर मैं इसको उल्टा पढ़ूँ तो क्या बनता है, पी ओ एन एम, जो कि हमारे पास ये वाला नंबर, ये वाला लेटर, ये वाला वर्ड बन रहा है, ठीक है, पी ओ एन एम। अब इसका क्या मतलब है कि वो जो उल, उलट आर्डर में उसने दी है, उसने उसका आगे क्या कर दिया, सीधा बना दिया है। तो यहाँ पर उसने जो उलट हमें दिया हुआ है तो हम इसको क्या बना देंगे, सीधा बना देंगे, जो कि हो जाएगा डब्ल्यू एक्स वाई और ये जी या जेड, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, ये वाला W X Y Z, option number C. तो ये बिल्कुल सिंपल सा सवाल था, इसमें क्या लॉजिक था कि उसने उलट जो तरतीब थी उसको सीधी कर दी, हमने क्या कहा उलट को सीधा कर देना है। इस तरह से A C E coded as G I K then M O Q coded as. अब इसमें भी हमें ए बी सी की ज़रूरत पड़ेगी, ये भी लेटर वाला कोड है, तो यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ ताकि आप अच्छी तरह से समझ पाए कि मैं जवाब कहाँ से निकाल रहा हूँ। A B C D E F G H I J, ये आपके पास वाइट बोर्ड होगा, वहाँ पर आप लिख सकते हैं अगर किसी को याद नहीं होगी, वहाँ जब एग्ज़ाम देने जाओगे। L M N O P Q R S, बस इतनी काफ़ी है मेरे ख्याल से, जवाब आ जाएगा। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आगे लिख दूंगा। तो ए सी ई, अब ये है हमारे पास ए और ये है सी और ये है ई। वो कहता है इसका जो कोड है वो क्या है, जी आई के है। तो हमारे पास जी ये है और आई ये है, के है। अब इसका क्या मतलब है कि वो क्या कर रहा है, बीच में से एक एक लेटर को स्किप कर रहा है, फिर उसके बाद अगला कोड दे रहा है, अगला कोड भी वैसे ही लिख रहा है। क्या करता है, जी आई के, अब जी के बाद तो एच होना चाहिए, लेकिन उसने आई लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब क्या मतलब है कि जहाँ पे जे उसने स्किप कर दिया तो के, अब इसका मतलब सिंपल सा बन रहा है कि एक लेटर को स्किप करना है और आगे हमने बनाना है। अब आगे उसने दिया हुआ है एम ओ क्यू, तो हम क्यू के आगे क्या करेंगे, एक लेटर स्किप करेंगे, फिर एक नंबर एक लेटर लिखेंगे, फिर एक स्किप करेंगे, फिर एक लेटर लिखेंगे। तो एम हमें यहाँ पर मिल जाता है, M L M N O, ये हमारे पास ओ है और ये हमारे पास क्या था, क्यू था। अब क्यू के बाद हमने क्या करना है, एक लेटर स्किप करना है, तो हमें एस को उठाना है। तो एक हमारे पास एस हो गया, आगे हमारे पास क्या होना चाहिए, टी होना चाहिए, एस टी यू, ये पूरी ए बी सी मैं यहाँ लिख रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ज़रूरत पड़ गई है, यू वी और ये डब्ल्यू। अब एस उठा लिया, एस के बाद क्या करना है, एक को स्किप करना है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा यू, और इसी तरह से हमने एक को फिर स्किप करना है और हमारे पास क्या हो जाएगा डब्ल्यू। तो तीन नंबर, तीन वर्ड उठाना है क्योंकि यहाँ पर उसने तीन दिए हुए हैं। तो एम ओ क्यू के बाद हमने क्या करना है, एक नंबर स्किप करना है, फिर उठाना है, फिर स्किप करना है, क्योंकि पिछला लॉजिक कुछ इस तरह से इस्तेमाल हुआ था यहाँ पर। तो ये एस यू डब्ल्यू हमें मिल जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये हमारा आंसर हुआ करेक्ट। क्वेश्चन नंबर बारह है, rearrange the jumble spelling Y U V S E R. और इसके बाद इसको जरा गौर से देखें, इसमें क्या होता है, Jumbled Spelling वाले सवाल आ गए हैं। अब आगे Jumbled Spelling का मतलब मैंने पहले बताया कि स्पेलिंग के साथ छेड़खानी की जाती है ताकि हमें जो है ना उलट स्पेलिंग दिए जाएं और हमको सीधा करके रीअरेंज करके उसका एक मीनिंगफुल वर्ड बना पाएँ। अब यहाँ पर क्या होता है, बाज़ वक़्त वो आपको हिंट भी देता है नंबर वर्ड बनाने के, जिस तरह के यहाँ पर है टू एक्सप्लोर। अब इसको ज़रा जब ब्रैकेट में लिखा हुआ ना वहाँ पर, तो इसका मतलब समझना कि ये आपको हिंट दे रहा है ये वाला, ठीक है। टू एक्सप्लोर का मतलब वो कह रहा है कि इसके हमने स्पेलिंग को क्या किया है, जंबल किया है, छेड़खानी किया है, इसको हमने उलट कर दिया जिस तरह भी उसने किया है, ठीक है। तो इसके साथ आपने एक ऐसा वर्ड बनाना है जो कि एक्सप्लोर के मीनिंग में आता है। एक्सप्लोर का मतलब क्या होता है, निकालने कहते हैं, कोई चीज़ हासिल करने कहते हैं, उसे एक्सप्लोर कहते हैं। इसके कई मीनिंग बनते हैं। तो अब हम नीचे देखेंगे तो यहाँ हमें यहाँ पर मिल जाता है सर्वे। ये श्योर का मतलब यकीनन होता है, ठीक है। इस तरह से भी आप देख सकते हैं अगर आपके पास पूरे के पूरे वर्ड आए हुए हों तो। सर्वे का अब जिसने क्या कहता है, इसके चेंजिंग कैसे की थी कि इसने सर्वे के इस एस को यहाँ पर लिख दिया, यू को फिर यहाँ पर लिख दिया, इस तरह से आर को यहाँ पर। तो एक्चुअल में ये जो हमारे पास वर्ड था वो क्या था, सर्वे था। और ये सर्वे का मतलब क्या होता है, सर्वे क्यों किया जाता है, ताकि हम कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर पाए, वहाँ सर्वे इसलिए कहता है। तो एक्सप्लोर का मतलब ये सेम वही बनता है, कोई चीज़ हम निकाल रहे हैं सर्वे में क्या होता है, हम कोई ना कोई चीज़ हासिल करते हैं, ठीक है। तो इसलिए उसने यहाँ पर हिंट दिया था हमें कि एक्सप्लोर करने के लिए कोई हमारे पास जो है ना वर्ड बनने वाला, तो हमारे पास क्या हो गया, सर्वे हो गया। ये हुआ हमारा करेक्ट आंसर सर्वे। दूसरे नंबर पर बिल्कुल ठीक जवाब है। Rearrange the jumble spelling word D D E C A N, और इसके बाद उसने यहाँ पर हिंट दिया हमें। हिंट हमारे पास क्या मिल रहा है, टू गो अप। उसने कहा जो ये जो आपके पास ना अपना वर्ड है इससे कुछ ऐसी चीज़ बने जिसका मतलब क्या बनता है, गो अप मतलब ऊपर जाने के लिए है, ठीक है। And make the meaningful word, हमने इसका मीनिंगफुल वर्ड बनाना है ये वाला। अब हम देखते हैं अगर गौर से तो इसका जो हमें यहाँ पर नज़र आता है डांस का मतलब तो ऊपर जाना नहीं होता, केन का भी नहीं होता। तो हमारे पास ये जो नंबर है ना एसेंड, असेंड ऐसा न, ऐसा वर्ड है जिसका मानी क्या होता है, बढ़ना होता है। असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर आपने पढ़ा होगा। तो असेंडिंग का मतलब क्या होता है, बढ़ना होता है, ये ऊपर जाने के लिए होता है, ठीक है। तो हमारे पास ये क्या बनेगा, असेंड बन जाएगा।
ये कैसे बना है, इसको तरतीब देने से बना। ये जो हमारे पास उसने बिगाड़ के नंबर दिया था ये वाला, ये वाला, तो इसको हम तरतीब देते हैं, इसमें ए पहले आ जाता है, एस फिर सी ई एन और फिर क्या बनता है, डी बन जाता है, तो एस एन बन जाता है। और इसी तरह से हमारे पास आंसर रहेगा ये वाला। और आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है चौदह, mention the last letter of the words rearrange from the following jumble spelling. और यहाँ पर उसने एक स्पेलिंग दिया है, यहाँ पर एक उसने वर्ड दे दिया है हमें जिसके स्पेलिंग जो है ना जंबल हुए पड़े हैं, बिगड़े पड़े हैं। तो अब हिंट भी यहाँ पर मिला है कि ये किसी लीगल काम के लिए इस्तेमाल होता है वर्ड, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि नीचे वर्ड नहीं दिया आपको कि कौन सा वर्ड बन रहा है। यहाँ देखिए ए डी एल ए, अब वो क्या कह रहा है कि वर्ड भी खुद बनाओ, लेकिन पूरा वर्ड इसलिए नहीं दे रहा ताकि आपको पता ना चल जाए देखने के बाद कि तो कानून की चीज़ तो ये है। तो फिर यहाँ पर क्या करना होगा, आपको वर्ड बनाना पड़ेगा, एक ऐसा वर्ड बनाना पड़ेगा जिससे, जिसका जो है ना आपने लास्ट लेटर मेंशन करना है, आखिरी नंबर। अब हम यहाँ पे एक ये जो है इसका ताल्लुक वो कह रहा है किससे है, लीगल से है, किसी लीगल काम के लिए है। इसको आप अरेंज करेंगे अलग अलग तरीके से, आप इसके अलग अलग वर्ड बनाने की कोशिश करेंगे इंग्लिश वाले, तो इसका जो वर्ड बनता है वो करेक्ट क्या बनता है, वैलिड बनता है, वी ए एल आई डी। आप इसको बना के देख लो, जो गलत नंबर वर्ड होगा वो बनेगा नहीं, ठीक है। अगर कोई बन भी जाए तो उसका ताल्लुक लीगल से होना चाहिए, जो कि उसने यहाँ पर हिंट दिया हुआ है। तो वैलिड हमारे पास क्या बनेगा इसका, अगर हम तरतीब देंगे इसको तो ये क्या होता है लीगल के लिए, वैलिड किसे कहते हैं कि मतलब ये अभी जो आपका लाइसेंस है ये वैलिड है, या आप इस चीज़ के लिए वैलिड हैं, ये एक वो क्या होती है कि आप इसके काबिल होते हैं। तो ये हमारे पास वैलिड में जब हमारे पास नंबर क्या बन गया है, वैलिड बन गया, तो वैलिड का जो हमारे पास लास्ट था वो क्या था, डी था। तो हमारे पास लास्ट लेटर हमने मेंशन करना है, क्योंकि सवाल में उसने पूछा है कि लास्ट लेटर को मेंशन करो, नंबर भी वर्ड भी बनाओ और लास्ट लेटर को मेंशन करो। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, rearrange the jumble spelling and make meaningful word, ये D E P L O R A. अब वो कहता है कि ये जो नंबर, ये जो हमारे पास वर्ड है, ये हमारे पास एक एनिमल का नाम बनता है और इसको रीअरेंज करना है। तो ये सिंपल सा है, यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है लियोपार्ड, क्योंकि यही एनिमल है, बाकी तो एनिमल नहीं है, ठीक है। और अगर इसको हम तरतीब से लिखते हैं तो एल ये पहले आ जाएगा, ई फिर उसके बाद ए, सॉरी ओ, उसके बाद पी, फिर ए और क्या आ जाएगा डी। तो लेपर्ड हमारे पास क्या बन जाएगा, करेक्ट आंसर। लेपर्ड के बारे में सबको पता होगा। Which choice mention the last letter of the jumbled spelling word C A N L R E, और ये वो कहता है कि Army सोल्जर का नाम है, लेकिन वो कह रहा है कि मेंशन द लास्ट लेटर. अब इसमें क्या करना है, खुद से आप नंबर बनाना है, फिर उसका आखिरी नंबर आपने बताना है। अब हमें बनाना पड़ेगा इसको, हम आपको इसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं होगा। अब वो कहता है ये Army, Army जो सोल्जर होता है, आर्म सोल्जर होता है, उसके साथ रिलेटेड है नम, जो जो हमारे पास वर्ड बनने वाला है। तो ये हमारे पास एक्चुअल वर्ड क्या है, लांसर हमारे पास बनने वाला है।
ये आप खुद चेक करेंगे बना बना के, ये नहीं है कि डायरेक्ट देख लीजिए आपको, अगर डायरेक्ट देख लीजिए बन जाए तो बहुत अच्छी बात है, आपको समझ आ जाए कि ये आर्म्स के इसका ये नंबर बन सकता है, ये वाला बन सकता है ऑप्शन के हिसाब से, वरना आप इसको चेक करेंगे तो आपको लांसर की किसे कहते हैं, ये रैंक होते हैं Army के अंदर, नायक होता है, लांस नायक होता है, इस तरह से रैंक होते हैं तो लांसर उसे बोलते हैं। तो हमारे पास इसका जो लांसर का आखिरी जो नंबर है वो क्या है, आर है, तो हम यहाँ पर आर लगाएंगे तो ये हमारे पास ठीक हो जाएगा। Rearrange the jumble spelling and mention the last letter N O G A M, और ये वो कह रहा है कि फ्रूट है। अब ये इसको देखते ही समझ आ गया ये फ्रूट किस तरह बनता है। ये देखिए ये असल में मैंगो लिखा गया है, एम ए एन जी ओ, तो इसको रीअरेंज हमने किया तो मैंगो, उसने क्या किया, अब इसने क्या करना है, mention the last letter, last letter mention करना है जो कि हमारे पास क्या है, ओ है, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, ओ, क्योंकि मैंगो ही इसका नाम बन रहा है, फ्रूट भी मैंगो ही होता है। Which choice make the right choice, the last letter jumble spelling K E C T A और जे, उसके बाद कहता है ये क्लॉथिंग आइटम है, मतलब क्या पहनने के लिए कोई कपड़े का आइटम है, तो इसको हम थोड़ा सा इसमें भी क्या करना है, लास्ट लेटर को मेंशन करना है, फिर वही मसला है। और इसको अगर अब गौर से देखें, जे ए क्या बनती है, जैकेट बनती है हमारे पास, जैकेट सबको पता है किसे कहते हैं, तो ये हमारे पास क्या बनेगा, जैकेट वर्ड बनेगा, तो इसका आखिरी जो है वो टी होगा जो कि हमें यहाँ पर मिल जाएगा। तो इसका लास्ट लेटर मेंशन करना था, ये हो गया टी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, find odd man out by the first rearranging the jumble spelling of the word and write its serial number. अब इसका मतलब क्या, वो कहता है कि अभी आपने सिर्फ रीअरेंज ही नहीं करना बल्कि ये भी बताना है कि फाइंड ओड मैन आउट, इनमें से कौन सा अजीब है। तो अब हमने सब के क्या करने होंगे, स्पेलिंग बनाने होंगे, तभी पता चल पाएगा कि इनमें से कौन सा अजीब है। अजीब का मतलब क्या है, ये क्लासिफिकेशन पूछ रहा है आपसे, मतलब तीन चीज़ें आपस में मिलती होंगी, चौथी मिलती नहीं होंगी। पहले हम इसके स्पेलिंग बनाएंगे क्योंकि इसने रीअरेंज इसने उलट कर दिए हैं, इसके स्पेलिंग ही जंबल कर दिए हैं। तो अगर मैं इसको गौर से देखूं तो मुझे ये मैंने एक बनाया था जो कि मैंगो बनता नज़र आ रहा है, ये हमारे पास क्या होता है, मैंगो बनता है। और ये जो हमारे पास बनता रहा वो क्या है, पी ई ए आर, पेड़ पता है ना सबको, अमरूद को कहते हैं। तो ये भी हमारे पास एक फल बन रहा है। इसका मतलब है कि इसमें जो दो जब मैच हो गया तो इसका मतलब है इसमें कोई ना कोई फल लाजमी छुपा हुआ है, क्योंकि दो मैच हो रहे हैं तो तीसरा भी मैच होगा इसमें। आप तीसरा इसको मैं फल देखता हूँ, ये हमारे पास फल बनता है तो ये हमारे पास क्या है, एप्पल असल में है लिखा हुआ है, लेकिन इसके स्पेलिंग के साथ जम्बलिंग की गई है, छेड़खानी की गई है, तो एप्पल हमारे पास बन गया। और ये साफ ज़ाहिर है ये इनमें से ओड होने वाला है क्योंकि उसने ओड भी पूछा है। अब उसके बाद तो हमारे पास ये इसका सीरियल नंबर क्या बनेगा, C H A I R.
अब ये सीरियल नंबर क्या होता है? सीरियल नंबर का मतलब है इसको आपने तरतीब से लिखना है। ये जो कंप्यूटर पर टेस्ट होगा वहाँ पर तो खैर आपको नहीं देखने को मिलेगा, कभी कभी जो ना रिटर्न के साथ होता है वहाँ पर फिर खाली जगह नहीं होती है, वहाँ पर आपने फिर इसको तरतीब के साथ लिखना भी होता है। लेकिन इसका जो असल है वो क्या बनेगा, चेयर बनेगा। और ये चेयर जो है ना इन तीनों से क्या है डिफरेंट, क्योंकि ये तीनों क्या है हमारे पास फ्रूट के आइटम है और चेयर हमारे पास एक अलग आइटम है। तो चेयर हमारे पास ओड भी है और हमने नंबर भी बना लिया, तो इसमें हमने डबल डबल काम किया है। क्वेश्चन नंबर 20 है, find odd man out by the first rearrange jumble spelling of the word. अब क्या करना है, इसमें भी बिल्कुल वैसा ही है, अजीब वर्ड भी फाइंड करना है लेकिन Jumbled Spelling को रीअरेंज भी करना है। इसको मैं अगर पहले को देखता हूँ तो मुझे ये नज़र आ रहा है पेपर बनता है। ये आप कैसे पता चलेगा आपको, आपने इसको बार बार चेक करना है अलग अलग, कभी ई को पहले लिखो, कभी फिर पी को पहले लिखो, फिर लॉजिक बनाने की कोशिश करो इसके अंदर, तो ये पेपर बनता है। और इस तरह से ये हमारे पास ऑरेंज बनता है, इसको आप बना सकते हो। इसकी जो तरतीब है वो क्या बनती है, ऑरेंज वाली बनती है। और इसी तरह से हमारे पास है ये के I N, तो ये हमारे पास क्या बनता है, इंक बनता है। ए I N को मैं ऐसे लिख देता हूँ, क्या इंक बन जाएगा। और ये पी एन ई पी क्या बनता है हमारे पास, पी ई एन बनता है। इसको मैंने तरतीब दी है, रीअरेंज किया, तो हमें और इनमें से कौन सा लग रहा है, अजीब कौन सा लग रहा है, ऑरेंज लग रहा है, क्योंकि ये पेपर ये तीनों क्या हैं, ये लिखने के आइटम आते हैं, लेकिन ऑरेंज क्या है, फल आता है। तो हमारे पास आंसर क्या रहेगा इसमें, ऑरेंज रहेगा। तो इसी तरह से हमारे ये 20 सवाल हो गए हैं ख़त्म, और इसकी प्रैक्टिस आप यहाँ पे करेंगे। Quiz दिए हुए हैं, फिर भी किसी कोई मसला हो तो वो क्या कर सकता है, मुझसे राब्ता कर सकता है WhatsApp पर। किसी को कुछ समझना है तो मैं वहाँ पर आपको रिप्लाई करूँगा इंशाअल्लाह। हमारा coding decoding and jumble spelling का लेक्चर ख़त्म हो गया है। उसके बाद हम पढ़ने वाले हैं डायरेक्शन सेंस टेस्ट को। उसके बाद हमारा होगी नॉन वर्बल। तो इस तरह से हमारा Intelligence Test कंप्लीट हो जाएगा। अगर किसी को कोई मसला हो तो वो मुझसे WhatsApp पर राब्ता कर सकता है। अगर किसी ने पेड क्लास लेनी है तो वो भी ले सकता है। हमारी पेड क्लासेस चलती रहती हैं जिसमें बहुत ही कम फीस होती हैं। तो इस लेक्चर के साथ मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं इंशाअल्लाह अगले लेक्चर में। दुआ कीजिएगा।